पिछले दो दिनों में बॉलिवुट ने दो महान फिल्मी कलाकारों को खोया है पहले बुधवार को इर्फान खान का निधन हुआ और उसके बाद रिशी कपूर ने 30 अप्रेल को इस दुनिया को अलविदा कह दिया इन दोनों के निधन से पूरा देश शोप में डूप किया अभी इनके निधन से लोग उबरे भी नहीं थे कि सिरीच बॉलिवुट का एक और सितारा इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह गया जिया प्रोड्यूसर्स गिल्ड ओफ इंडिया के सीओ कुलमीत मकड का निधन हो किया है साथ साल के कुलमीत का निधन दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से हुआ इस बात की जानकारी फिल्मेकर करंड जोहर ने ट्वीट करते हुए थी खबरों की माने तो कुलमीत मकड का निधन शुकरवार को हिमाचल के धर्मशारा में हुआ देश में जारी लॉकडाउन के वज़े से वो यहीं पर रह रहे थे फिल्मेकर करंड जोहर ने सीओ कुलमीत मकड के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए लिखा कुलमीत तुम प्रोड्यूसर्स किल्ड ऑफ इंडिया के एक मस्बूत इस्थम थे हमेशा तुमने इंडस्ट्री की के विकास के लिए काम किया बहुत जल्दी छोड़ कर शड़े गए आप हमें हमेशा याद आएंगे आपकी आत्मा को शान्ती मिले करण के स्ट्वीट के बाद कई लोगों ने कुलमीत को अंतिम श्रद्धांजली ती आपको बता दें कि कुलमीत मकड ने कतित तौर पर मरंजन इत्योग में लगभग तीन दशकों तक काम किया कई बड़े संगठनों के प्रमुकोंने के लावा उन्होंने फिल्म उद्ध्योग में धैनिक वित्तर भोगी श्रमिकों के लिए ट्रस्ट एंट फंड बनाने में भी मत्पून भूमिका निभाई जो कि लॉक्टाउन के कारण वित्तिय कठी नईयों का सामना कर रहे थे कुल्दीब, इर्फान और रिशी कपूर के भी बहत करीबी कहे जाते थे यही वज़े है कि इनके जाने के बाद एक बार फिर इंडस्ट्री में शोक का महौल है A&P Newsroom की रिपोर्ट